नमस्कार दोस्तों मैं मुकुंद्राउद आपका स्वागत है लॉंड्री नॉले जाइंट केमिकल्स में दोस्तों ये तेल का दाग है ये यहां पे तेल का दाग लगा है ये तेल का दाग कितना बड़ा है ये यहां शे चालू होता है तो यहां तक खतम हो जाता है और ये इस के कॉलर को भी तेल का दाग है तो दोस्तों हमारे लॉंड्रे में तेल का दाग एक रिगुलर दाग है ये सभी कपड़ों पे लगता है तो दोस्तों ये तेल का दाग कैसे निकालेंगे और हमारे पास क्या सुलूशन है इसका तो इसके बारे में चर्चा करेंगे तो दोस्तो तेल का दाग ये एकसल स्टेंडरि मोर है और एकसल स्टेंडरि मोर तेल के दाग के लिए हमारे पास perfect और hundred percent कारगीर chemical है तो दोस्तों ये हमारे पास ये तेल के दाग के लिए आया है और हमने इसके 300 रुपे चार्ज किये है बले ही हमें इसमें कम खर्चा लग जाए मगर कस्टमबर को यस्ट्रो चार्ज लगाना पड़ता है दोस्तो आपके भी लॉंड्री में अगर तेल का दाग का कोई कपड़ा आ जाता है तो आप 199% to 100% गयारांटी दे दीजिए तेल का दाग निकालने की अपने लॉंड्री का नाम आपने गाउं शिहर में बढ़ा कीजिए और अपना मुनाफा भी बढ़ा दीजिए तो दोस्तो और ये कैसा निकलेगा क्या निकलेगा मैं आपको सिकाता हूँ तो दोस्तो ये तेल का दाग जो ये हमारे कमपानी का प्रोडेक्ट है एकसल स्टेंडरी मोर ये बहुत सारे लॉंडरी ओनर के पास पहुंच गया है तो उनको भी इसका फाइदा हो जाएगा कि आपने पास एकसल स्टेंडरी मोर है और आपने लॉंडरी में आगर तेल का दाग का कोई कस्टमबर आ जाता है रंगिन कपड़ा हो सपेद कपड़ा ह या फिर कच्चे कलर का कपड़ा हो तो आप ग्यारांटी दे सकते हैं तो दोस्तों देखते हैं इसको कैसा निकलना है इसका प्रोसीजर यह है दोस्तों कि बिगर कपड़ा गीला की यह डायरेक कपड़ों पे लगा दीजिए यही अक्सल स्टेंड रिमोर और तूद ब्रस की मदद से इसको आप ब्रशिन कीजिए बस इतना ही करना है दोस्तों यह बहुत परफेक्ट तैलाज है तो आप देख सकते हैं कि यह तेल का दाग किस तरह से हट गया है चीक दूसरी तरह यहाँ पे भी लगा देते है और देख लीजिए यह किस तरह से निकल गया है यह देख सकते हैं तो इसको हम कैसे निकलेंगे दोस्तों कि हम क्या करेंगे यह पूरे पार्ट को एकसल स्टेंडरी मोर लगा देंगे तूथ ब्रश की मदद से उसको रबिंग कर देंगे और रबिंग हो जायने के बाद इसको सूकने देंगे और सूकने के बाद क्या करेंगे इसको 15-20 मिनेट से जनरल वाश कर देंगे और जो ये पार्ट है यहाँ थोड़ा हलका सा ब्रस चलाएंगे ताकि ये तेल का दाग है जो पूरा 100% निकल जाए तो इसी तरह से प्रोशेस करेंगे और यहाँ पे फिर कंप्लेट प्रोशेस हो जाने के बाद यहाँ थोड़ी प्रेस घुमा कर देखेंगे कि यहाँ का जो दाग है पूरी तरह से निकल गया है या कुछ परसेंट बचा है तो दोस्तों हमने इसको कस्टमबर को 300 रुपे चार्ज दिया है और हमने ग्यारांटी भी दिये है कि आपका जो ये दाग है कि 99 परसेंट तो 100 परसेंट निकल जाएगा अगर फिर हमें कुछ ऐसा थोड़ा बहुत दिखता है तो हमारा काम बनता है कि यही फिर एक्सल स्टेंडरी मोर इस दाग पे लगा दीजिए ब्रोशिंग कीजिए और इसको सूख जाने दीजिए और वाश कीजिए तो इससे क्या ह जाएगा ये जो दाग है 100% निकल जाएगा और जब ये कस्टमबर पहिनेंगा तो यहाँ धूल तक नहीं पकड़ेगा क्यूंकि तेल का दाग निकल गया ऐसा दिखता है और फिर वहाँ पे धूल पकड़ता है तो फिर वह दाग दिखता है तो कस्टमबर को गैरांटी दे जाएंगी और नोबत आती है तो भी हमें कोई टेंशन नहीं है कि क्योंकि क्या होता है इसका तो हमें यस्ट्रो भी चार्ज मिलता ये फाइदा होता है और दूसरा फाइदा ये होता है कि वहां उस लॉंड्री में कौन से भी दाग निकलते है ये हमारा नाम हो जाता है और ज क्या होता है जब हमारा नाम बढ़ता है कस्टमबर बढ़ता है फिर हम आच्छा रेट ले सकते हैं भले दूसरे लोग कम रेट लेते रहे फिर भी हमें कस्टमबर आच्छा रेट देते हैं क्योंकि हमारा नाम हो गया है कि यह बहुत आच्छे काम करते हैं हर तरह के दाग नि गदे जैसी मेनत करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी आपके लॉंड्री में आगर तेल का दाग का कोई भी कपड़ा आ जाता है दोस्तों तो 100% to 99% गयारांटी दे दीजिए आपका दाग निकल जाएंगा और यस्ट्रा चार्ज पेट्रोल वाश फर्मूले का लगा दीजि आपको कुछ खर्चा नहीं आ जाएंगा अभी यही प्रोशीजर करूंगा दोस्तों मैं पूरी दाग कोंसा भी हो यह देख सकते हैं जैसे ही हम ब्रश करते हैं तो खुल जाता है इससे कपड़ों का कलर भी नहीं उड़ता है मगर हमें यह देखना पड़ता है कि इतने सारे कच्चे कलर के कपड़े आ जाते हैं कि उनका कलर धूप से भी उड़ जाता है पानी का अगर कोई भूंद गिरती है तो पानी से भी उड़ जाता है कोई गरम चीज से भी उड़ जाता है तो हमें ये बहुती सेंसिटिव कपड़े पे चेक करना पड़ता है कि कही इसका कलर तो नहीं उड़ता मगर एकसल स्टेंड रिमोर का फार्मूला कलर उड़ने वाला नहीं है इसी तरह से दोस्तो हम क्या करेंगे ये जो पूरा इरिया है यहाँ पूरे इरिया पे एकसल स्टेंड रिमोर लगा देंगे ब्रश करेंगे और 15-20 मिनेट के लिए छोड़ देंगे फिर इसको जनरल तरीके से वाश करेंगे और फिर यहाँ पे प्रेज गुमा के देखेंगे कही दिखता है क्या बचा है क्या अगर जरूरत है तो डबल यही क्रिया करेंगे और कस्टमबर को हम यह दाग निकाल के दे दोस्तों तो तेल का दाग अगर आपके लॉंड्री में आ जाता है तो आखे बंद करके आप ग्यारंटे दे दीजिए आपका दाग निकल जाएगा और येक्ष्ट्रो चार्ज लगा दीजिए दोस्तों हमारा यह लॉंड्री बिजनेस है इसलिए यह बिजनेस में क्या होन चाहिए एक तो दाग परफेक्टली निकल जाना चाहिए और फिर वो दाग मिंटों में निकल जाना चाहिए ना कि घंटों में और ऐसा नहीं है कि हमारे पास ये तेल के दाग के लिए ये केमिकल लगाओ वो केमिकल लगाओ चारपाज केमिकल यूज़ करो ऐसा नहीं हमार यसी आई एक्सल स्ट्रोकर और फ्लायर ये चार तरव के जो स्टेन रिमोर है ये हमारे लॉंड्री के लगबक पूरे दाग कवर करते हैं मगर सब का अपना अपना स्टेन निकालने का काम है और इन को इस्तमाल करने का तरीका भी अपना अपना है इस हिसाब से चलाएंगे त और परफेक्ट रिजल्ट आ जाएगा तो मिलते हैं आगले वीडियो में जय हिन जय भारत